Transpiration वाष्पोत्सर्ज। वाष्पोत्सर्जन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा पानी एक पौधे से होकर गुजरता है और उसके हवाई भागों, एरियल पार्ट, जैसे पत्तियों, तनों और फूलों से वाष्पित हो जाता है। यह तापमान के नियंत्रण, गैसों के प्रवाह और पोषक तत्वों के वितरण के लिए महत्वपूर्ण है। शामिल अंग और निभाई गई भूमिका। एक स्टोमेटा, प्रकाश की तीव्रता, कार्बन डाइऑक्साइड सांद्रता, पानी की उपलब्धता और पौधों के हार्मोन स्टोमेटा के खुलने और बंद होने को प्रभावित करते हैं। इन कारकों के समन्वय से पौधे को कम पानी खोने और अधिक गैस विनिमय करने में मदद मिलती है। तंत्र, जब रक्षक कोशिकाएं शिथिल हो जाती हैं, पानी से फूल जाती हैं, तो वे ढह जाती हैं और रंध्र के छिद्र को बंद कर देती हैं। इससे पानी की हानि कम हो जाती है, लेकिन गैस विनिमय और प्रकाश संश्लेषण भी सीमित हो जाता है। रंध्रों का खुलना और बंद होना मुख्य रूप से गार्ड कोशिकाओं द्वारा पोटेशियम आयनों के प्लस के ग्रहण, इनटेक और विमोचन, आउटफ्लो द्वारा नियंत्रित होता है। रंध्र के रहस्य पर वीडियो देखें। जब प्रकाश संश्लेषण के लिए पर्याप्त प्रकाश होता है तो फोटोट्रोपिन नामक एक नीला प्रकाश रिसेप्टर एक प्रोटॉन पंप को सक्रिय करता है, जो गार्ड कोशिकाओं से प्रोटॉन H+ का निर्यात करता है। यह गार्ड कोशिकाओं के अंदर एक नकारात्मक चार्ज बनाता है, जो पड़ोसी कोशिकाओं से K+ को आकर्षित करता है। जैसे ही K+ गार्ड कोशिकाओं में प्रवेश करता है, पानी ऑस्मोसिस द्वारा पीछा करता है, जिससे स्फीति दबाव बढ़ जाता है और रंध्र खुल जाते हैं। जब कम रोशनी या उच्च कार्बन डाइऑक्साइड सांद्रता होती है, तो प्रोटॉन पंप निष्क्रिय हो जाता है और K+ विशेष चैनलों के माध्यम से गार्ड कोशिकाओं को छोड़ देता है। जैसे ही K+ गार्ड कोशिकाओं से बाहर निकलता है, पानी भी ऑस्मोसिस द्वारा बाहर निकल जाता है, जिससे स्फीति दबाव, टर्गर प्रेशर कम हो जाता है और रंध्र बंद हो जाते हैं। प्रकाश, कार्बन डाइऑक्साइड सांद्रता, पानी की उपलब्धता और पौधों के हार्मोन जैसे कारक। उदाहरण के लिए, जब प्रकाश संश्लेषण के लिए पर्याप्त प्रकाश होता है, तो गार्ड कोशिकाएं पोटेशियम आयनों और पानी को अवशोषित करती हैं, जिससे वे स्फीत, टर्जिड हो जाती हैं और रंध्र खुल जाते हैं। कम रोशनी या उच्च को दो सांद्रता के कारण गार्ड कोशिकाओं में पोटेशियम आयनों के साथ साथ पानी की भी कमी हो जाती है, जिसके परिणामस्वरूप उनकी शिथिल अवस्था हो जाती है और रंध्र बंद हो जाते हैं।
सूखे या उच्च तापमान पर पादप हार्मोन एबीए एब्सिसिक एसिड का उत्पादन होता है, जो पानी के संरक्षण के लिए रक्षक कोशिकाओं को अपने रंध्रों को बंद करने के लिए प्रेरित करता है। दो सामंजस्य और आसंजन बल। कोहेजन एडहीजन फोर्स, जाइलम, पानी और खनिजों के परिवहन के लिए उपयोग की जाने वाली नलियों की एक प्रणाली, जड़ों से पत्तियों तक पानी की आवाजाही के लिए जिम्मेदार है। पानी गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध दो शक्तियों द्वारा संचालित होता है, सामंजस्य और आसंजन। हाइड्रोजन बंधन के कारण सामंजस्य मान शून्य दशमलव शून्य सात एन एम जाइलम के भीतर एक सतत जल वाटर कॉलम स्तंभ बनाने का कारण बनता है। दूसरी ओर, वह बल जो पानी के अणुओं को जाइलम की दीवारों से चिपका देता है और उन्हें गुरुत्वाकर्षण के भार के तहत ढहने से रोकता है, आसंजन कहलाता है। सामंजस्य तनाव सिद्धांत, हार्मनी टेंशन थ्योरी, जिसे वाष्पोत्सर्जन खिंचाव सिद्धांत, transpiration pull प्रिंसिपल के रूप में भी जाना जाता है, बताता है कि पत्ती की सतह पर स्टोमेटा से वाष्पीकरण से पानी कैसे खो जाता है, जो छोटे छिद्र होते हैं, जो गैस और पानी के नुकसान के आदान प्रदान को नियंत्रित करते हैं। जैसे ही रंध्रों से पानी वाष्पित होता है, जाइलम नकारात्मक दबाव या तनाव के अधीन होता है, जिसके कारण जड़ों से अधिक पानी ऊपर की ओर खींचा जाता है। रस का आरोहण। तीन जड़ें। वे पानी और खनिजों एसएपी के अवशोषण के लिए आवश्यक हैं, क्योंकि पत्तियों में नीचे की ओर दबाव के कारण पानी जड़ों तक नहीं पहुंचता है, जिसके परिणामस्वरूप जड़ों में पानी की कमी हो जाती है। इससे जल संचयन में वृद्धि होती है, जिसके परिणाम स्वरूप पानी आसपास की मिट्टी से अवशोषित हो जाता है। वाष्पोत्सर्जन को प्रभावित करने वाले कारक। एक तापमान। वाष्पोत्सर्जन की दर अन्य कारकों के अलावा तापमान और हवा पर निर्भर करती है। तापमान हवा में और पत्ती कोशिकाओं के अंदर जलवाष्प की मात्रा को प्रभावित करता है। जब तापमान अधिक होता है तो कोशिकाओं से पानी तेजी से वाष्पित हो जाता है, जिससे पत्ती के अंदर अधिक जलवाष्प का दबाव बन जाता है। हवा भी गर्म और कम आर्द्र हो जाती है, जिससे पत्ती के बाहर जलवाष्प का दबाव कम हो जाता है। इससे पत्ती के अंदर और बाहर के बीच जलवाष्प के दबाव में अंतर बढ़ जाता है, जो वाष्पोत्सर्जन को प्रेरित करता है। जब तापमान कम होता है तो विपरीत होता है। दो हवा। यह पत्ती के चारों ओर की हवा को बार बार बदलकर वाष्पोत्सर्जन को प्रभावित करता है। जब कोई हवा या स्थिर हवा नहीं होती है तो पत्ती के चारों ओर की हवा नम हो जाती है और उसमें जलवाष्प का दबाव अधिक होता है, जो वाष्पोत्सर्जन को धीमा कर देता है।
जब हवा चल रही होती है या हवा चलती है तो पत्ती के चारों ओर की हवा को शुष्क और कम कम दबाव वाली हवा से बदल दिया जाता है, जो वाष्पोत्सर्जन को गति देती है। तीन डॉट सूर्य का प्रकाश। सूर्य का प्रकाश सूर्य से पृथ्वी तक आने वाली ऊर्जा है। यह रंध्रों को खोलकर और पत्ती को गर्म करके वाष्पोत्सर्जन को प्रभावित करता है। स्टोमेटा पत्ती की सतह पर छोटे छिद्र होते हैं, जो गैस और पानी को बाहर निकालते हैं। वे दो कोशिकाओं द्वारा नियंत्रित होते हैं, जो प्रकाश संश्लेषण के लिए पर्याप्त रोशनी होने पर खुलते हैं और कम रोशनी या अंधेरा होने पर बंद हो जाते हैं। सूरज की रोशनी भी पत्ती को गर्म करती है, जिससे कोशिकाओं से पानी तेजी से वाष्पित हो जाता है और इसके चारों ओर नमी कम हो जाती है। चार, सापेक्ष आर्द्रता। रिलेटिव ह्यूमिडिटी हवा की सापेक्ष आर्द्रता जलवाष्प की अधिकतम मात्रा और मौजूद जलवाष्प की मात्रा के बीच का अंतर है। जब सापेक्षिक आर्द्रता अधिक होती है तो श्वसन दर कम होती है और जब सापेक्षिक आर्द्रता कम होती है तो अधिक होती है। इसका कारण यह है कि जब आर्द्रता अधिक होती है तो हवा में जल वाष्प अधिक होता है, जिससे हवा से पत्ती तक वाष्प का दबाव कम हो जाता है। इसके विपरीत, जब आर्द्रता कम होती है तो वायु वाष्प का दबाव अधिक होता है, जिसके परिणामस्वरूप पत्ती से अधिक जल वाष्प वाष्पित होता है। सापेक्ष आर्द्रता यह है कि एक ही तापमान पर अधिकतम मात्रा की तुलना में हवा में जलवाष्प की कितनी मात्रा है। सापेक्ष आर्द्रता अधिक होने पर वाष्पोत्सर्जन दर कम होती है और सापेक्ष आर्द्रता कम होने पर वाष्पोत्सर्जन दर अधिक होती है। ऐसा इसलिए है क्योंकि आर्द्र हवा में अधिक जलवाष्प होती है, जिससे हवा और पत्ती के बीच जलवाष्प के दबाव में अंतर कम हो जाता है। शुष्क हवा में जलवाष्प कम होता है, जिससे जलवाष्प के दबाव में अंतर बड़ा हो जाता है और पत्ती से अधिक पानी वाष्पित हो जाता है।